Welcome students, आज हम बनाएंगे क्लास 10 के एक्सरसाइज 16 राइट सर्कुलर कोन या लंबवृत्ताकार शंकु के वेरी शॉर्ट आंसर्स को। इसमें M.C.Q है, True/False है और फिल इन द ब्लैंक्स है। इससे पिछले वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर 11 12 कंप्लीट किया था, उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और उसका pdf file भी आप उसे एक बार ज़रूर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 13 में M.C.Q में पहला है, if the slant height of a right circular cone is 15 centimetre and the length of the base diameter is 16 centimetre. कहा जा रहा है एक राइट सर्कुलर कोन या लंबवृत्ताकार शंकु है, उसका स्लांट हाइट या तिर्यक ऊंचाई वो 15 सेंटीमीटर है और उसका बेस का डायमीटर या आधार का व्यास ये 16 सेंटीमीटर है। Then the lateral surface area of the cone is, तो उस कोन या शंकु का लेटरल सरफेस एरिया या पार्श्व तल का क्षेत्रफल कितना होगा। ठीक है, ऑप्शन में देखिए कि पाई उसी तरह है, है ना, पाई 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 पाई, यानी पाई को हमको 22/7 नहीं लिखना है। तो स्टूडेंट पहला क्वेश्चन में जो स्लांट हाइट एल, चूँकि M.C.Q है इसलिए M.C.Q में हमें बहुत कुछ लिखना नहीं है, जस्ट हमें सही आंसर पे टिक करना है। उसके लिए रफ बनाने के लिए थोड़ा सा बनाएंगे। ये रफ आपको एग्जाम में राइट साइड में थोड़ा मार्जिन, बड़ा मार्जिन खींच कर वहाँ पर बनाना पड़ेगा रफ लिख करके। ठीक है, तो स्लांट हाइट एल होता है, एल ये दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर और इसका बेस का डायमीटर यानी डी डायमीटर या व्यास दिया हुआ है 16 सेंटीमीटर। ठीक है, तो डी दिया हुआ तो आर निकाल लेंगे हम, इसलिए आर बराबर कितना होगा, इसका आधा होगा, 16 को 2 से डिवाइड कर लेंगे, दो अट्ठे सोलह, आठ हो जाएगा, 8 सेंटीमीटर आर का वैल्यू। अब हमें निकालना है लेटरल सरफेस एरिया, उसको हम शॉर्ट में लिख लेते हैं एब्रीविएशन में। ठीक है, lateral surface area L S A. ठीक है, क्या फॉर्मूला था लेटरल सरफेस एरिया पार्श्व तल के क्षेत्रफल का, पाई आर एल, पाई आर एल है ना। तो पाई तो उसी तरह रहेगा क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन में पाई वैसे का वैसा ही है, 22/7 नहीं है। आर का वैल्यू है 8, यहाँ पे इंटू हो जाएगा, इंटू एट इंटू एल का वैल्यू है 15, तो इतना क्यूबिक से स्क्वायर सेंटीमीटर होगा। ठीक है, स्क्वायर सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर ये कितना हो जाएगा, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है, एक सौ बीस पाई, एक सौ बीस पाई स्क्वायर सेंटीमीटर या वर्ग सेंटीमीटर। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा सी वाला। ओके, तो यहाँ पे हम सी में टिक कर ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the ratio of the volumes of two right circular cones is 1:4 and the ratio of their radii of their bases is 4:5, Then the ratio of their heights is, कहा जा रहा है दो राइट सर्कुलर कोन या लंबिताकार शंकु है, उनके वॉल्यूम या आयतन का रेशियो या अनुपात, ठीक है, वॉल्यूम का रेशियो या अनु या वॉल्यूम का रेशियो या फिर आयतन का अनुपात वो वन इज टू फोर है। और उनका रेडियाई यानी उनका अर्धव्यास, जो बेस का या आधार का रेडियस होता है, रेडियाई का रेशियो कितना है फोर इज टू फाइव, ठीक है। तो हमें उनका हाइट का रेशियो या हाइट ऊंचाई का हमें अनुपात निकालना है, कौन सा होगा। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर टू में दिया हुआ था वॉल्यूम का रेशियो, दो राइट सर्कुलर कोन है उनका वॉल्यूम या आयतन का रेशियो। तो हम दो अलग अलग कोन है तो हम एक का वॉल्यूम वी वन मान लेते हैं, दूसरा का वी टू मान लेते हैं, ठीक है। पहला वाला का volume V one is to V two, ठीक है। इनका रेशियो या अनुपात ये दिया हुआ है वन इज टू फोर, और उनका रेडियस का रेशियो या अर्धव्यास का अनुपात वो दिया हुआ है फोर इज टू फाइव। तो उनका हम रेडियस पहला वाला का आर वन मान लेंगे, दूसरा का आर टू मान लेंगे, R one is to R two. इनका रेशियो या अनुपात है फोर इज टू फाइव. अब हमें दोनों का हाइट का रेशियो निकालना है। हाइट एच वन पहला वाला का मान लेंगे, दूसरा का एच टू। तो देखिए वॉल्यूम से ये चीज़ आ जाएगा। कैसे वॉल्यूम का रेशियो या अनुपात है तो फिर इसको हम बटा में लिख सकते हैं। हमें पता है कि हम रेशियो को बटा में लिख सकते हैं, तो ये कितना हो जाएगा वी वन बटा वी टू, है ना, और ये हो जाएगा एक बटा चार, ठीक है। इसको बटा में लिखेंगे तो ये हो जाएगा आर वन बटा आर टू, फोर बटा पाँच हो जाएगा ये वाला, ठीक है। इसका यूज़ करेंगे हम इस जगह में। देखिए अब वॉल्यूम का हम फॉर्मूला लगा देंगे, और वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है one by three pi R square H. तो ये हो जाएगा one by three pi R है, तो ये वी वन है तो इसका रेडियस आर वन हो जाएगा R one square H one, ठीक है, one by three pi R square H. तो ये पहला वाला है इसलिए दोनों में वन वन हो जाएगा, ठीक है। और वी टू इसका हो जाएगा वन बाई थ्री पाई, ये टू है तो इसका आर टू स्क्वायर और एच टू, ठीक है, जस्ट अलग अलग समझाने के लिए ये हो गया वन बाई फोर, ओके। इसके बाद देखिए दोनों में one by three pi one by three pi दोनों में कैंसिल हो जाएगा सेम, और ये हो जाएगा आर वन स्क्वायर बटा नीचे में हो जाएगा आर टू स्क्वायर, इस दोनों का स्क्वायर है तो हम इसको एक साथ लिख लेंगे, आर वन बटा आर टू पूरा का होल स्क्वायर हो जाता है, दोनों में स्क्वायर है तो पूरा का होल स्क्वायर हो जाएगा, इंटू यहाँ पे इंटू रहेगा, एच वन बटा एच टू हो जाएगा, एच वन बटा एच टू, ये दोनों का हाइट हो गया, ठीक है, ऊंचाई वन बाई फोर। अब हम क्या करेंगे, ये आर वन बटा आर टू कितना है, चार बटा पाँच है, इसको यहाँ पर पुट कर देंगे यहाँ पे आर वन बटा आर टू के जगह में, तो ये हो जाएगा चार बटा पाँच इसका स्क्वायर होल स्क्वायर, और ये हो गया एच वन बटा H two equal to one by four, okay. इसके बाद ये स्क्वायर को वो कितना होगा, देखिए चार का स्क्वायर सोलह होता है, चार चौके सोलह, पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पाँच पचे पच्चीस, और ये हो गया एच वन बटा H two equal to one by four. अब यहाँ से हमें निकालना होगा एच वन बटा एच टू, तो क्या करेंगे, ये पच्चीस इधर वन से इंटू हो जाएगा, यहाँ पे बटा में है तो इधर आएगा तो वन से इंटू होगा क्रॉस में, ठीक है, तिरछा में, और सोलह इधर चार से इंटू हो जाएगा। तो इधर क्या रहा, एच वन बटा एच टू, ये पच्चीस एकम पच्चीस बटा ये सोलह इधर आ जाएगा नीचे, चार से इंटू हो जाएगा सोलह चौके चौंसठ। तो ये एच वन बटा एच टू हो जा रहा है पच्चीस बटा चौंसठ। अब इसको रेशियो में लिख लेंगे तो ये हो जाएगा H one is to H two, ये बटा को हम रेशियो में दोबारा लिख लिए अनुपात में, तो ये हो जाएगा पच्चीस इज़ टू चौंसठ, ठीक है। ये हो गया इसका रेशियो या अनुपात। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा डी वाला, दोनों का ऊंचाई का रेशियो या अनुपात पच्चीस इज टू चौंसठ। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा पच्चीस इज टू चौंसठ डी वाला, डी में टिक करेंगे। Next question, keeping the radius of a right circular cone same, if the height of it is increase twice the volume of it will be increased by कितना परसेंट। कहा जा रहा है एक राइट सर्कुलर कोन या लंबवृत्ताकार शंकु का रेडियस या उसका अर्धव्यास को सेम रखा जा रहा है, कीपिंग, ठीक है, सेम रखा जा रहा है, रेडियस सेम रहेगा, अर्धव्यास। If the height of it is increase twice, उसका हाइट को क्या कर दे रहा, क्या किया जा रहा है, ट्वाइस कर दिया जा रहा है, यानी दो गुना कर दिया जा रहा है, ठीक है। अगर हाइट एच है तो एच से बढ़ाकर टू एच कर दिया जा रहा है, दो गुना मतलब एच से टू एच हो जाएगा, ठीक है। तो उसका वॉल्यूम कितना परसेंट या कितना प्रतिशत बढ़ेगा, यहाँ से हमें देखना है। तो स्टूडेंट तीन नंबर में पहले तुम लिख लेते हैं वॉल्यूम, हमें देखना है कितना परसेंट या कितना प्रतिशत बढ़ेगा। तो वॉल्यूम का पहले जो फॉर्मूला होता है वो लिख लें। वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है one by three pi R square H, ठीक है, एक कोन या शंकु का। तो वॉल्यूम है, अब जो नया वॉल्यूम है उसमें क्या करा जा रहा है, उसमें आर को सेम रखा जा रहा है और एच को डबल कर दिया जा रहा है, ठीक है। तो जो नया वॉल्यूम नया आयतन होगा उसका कुछ हम दूसरा नाम दे देते हैं, वी नहीं देके वी वन नाम लिखते हैं, ये नया वॉल्यूम है, ठीक है। उसमें क्या हो रहा है, one by three pi R same रह रहा है, रेडियस या अर्धव्यास आर स्क्वायर, एच क्या हो जा रहा है, टू एच हो जा रहा है, डबल हो जा रहा है, ठीक है, टू आइस या डबल हो जा रहा है। तो ये हो गया नया वॉल्यूम। तो ये बराबर कितना होगा, देखिए टू जो है ना इसको पहले लिख लेते हैं ताकि इसको हम एक जगह कर लेंगे, टू इंटू है तो टू को पहले लिखेंगे, बाकी सब इसी तरह one by three pi R square H. ऐसा क्यों करेंगे, इस चीज़ को इसके फॉर्म में लेके आने के लिए। तो ये बराबर क्या है, वी है, तो इसके जगह में क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। तो ये हो गया टू वी, यानी ये जो नया वाला वॉल्यूम हो गया वी वन, वी वन नया वॉल्यूम जो है वो क्या है, टू वी हो गया, पहले वाले वॉल्यूम का डबल हो गया। तो पहले वाले वॉल्यूम का डबल हो गया, यानी कितना परसेंट बढ़ा, कितना प्रतिशत बढ़ा। जब भी कोई चीज़ रहता है और उसका वो डबल हो जाता है पहले से, तो फिर उसको हम लोग बोलते हैं एक सौ परसेंट बढ़ा, यानी जितना था उसका उतना ही परसेंट बढ़ गया। और इसको एक सौ परसेंट हम दिखा भी सकते हैं किस तरह से, वॉल्यूम परसेंट निकालने के लिए परसेंट इंक्रीज, ठीक है, प्रतिशत बढ़ोतरी कितना होगा ना, टोटल अभी जो वॉल्यूम है वो कितना है, टू वी है, है ना, वी वन, ये टू वी लिखा जाता है। पहले पहले कितना था उसको माइनस किया जाता है, पहले वी था इसको माइनस किया जाता है, बटा लिखा जाता है कितना में बढ़ा ना, पहले वाला जो पुराना वाला वो नीचे लिखा जाता है, ठीक है, और इंटू किया जाता है एक सौ के साथ। तो ये आता है जो भी आंसर आएगा ये परसेंट में आंसर होता है, ठीक है। अभी जो ओरिजिन, अभी जो बढ़ा वो पहले लिखते हैं, फिर माइनस जो पुराना वाला वो बटा नीचे पुराना वाला इंटू हंड्रेड। तो टू वी से भी माइनस होगा तो भी आएगा, वी बटा we into hundred, तो ये भी भी कट जाएगा, एक हो जाएगा, एक इंटू हंड्रेड कितना हो गया, हंड्रेड हो गया, तो हंड्रेड परसेंट बढ़ा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ए वाला, ओके। तो इसका ऑप्शन ए टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है, if each of radius and height of a cone is increase by twice of its length then the volume of it will be. क्या जा रहा है, एक कोन या शंकु का रेडियस और उसका हाइट, उसका अर्धव्यास और उसका हाइट दोनों को डबल किया गया, इंक्रीज बाय ट्वाइस, दोनों को डबल कर दिया गया, ट्वाइस यानी दो गुना कर दिया गया, ठीक है, अपनी लंबाई का जो भी वो था उसका डबल कर दिया गया, तो फिर उसका वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम कितना गुना बढ़ जाएगा ये निकालना है। टाइम्स यानी या टाइम मैंने वक्त नहीं, टाइम मतलब कितना गुना बढ़ेगा, पहले वाले का कितना गुना बढ़ेगा। तो स्टूडेंट्स चार नंबर जो है इसमें भी तीन के तरह ही बनाना है, वॉल्यूम पहले के मुकाबले कितना बढ़ रहा है, कितना गुना बढ़ रहा है। तो वॉल्यूम का पहले फॉर्मूला लिख ले, V equal to one by three pi R square H, ठीक है। अब नया जो वॉल्यूम होगा उसका वी वन नाम दे दे, उसमें क्या बोला गया है, one by three pi R जो है ये भी डबल हो जाएगा, तो आर के जगह में अब क्या हो जाएगा, टू आर होगा, इसका फिर स्क्वायर हो जाएगा, जैसे आर का स्क्वायर था अब आर के जगह टू आर इसका स्क्वायर होगा, और एच उसका हाइट या ऊंचाई को भी डबल कर दिया जा रहा है, तो एच अब क्या हो जाएगा, टू एच हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया नया वॉल्यूम। तो ये बराबर अब कितना हो रहा है, इसको देखिए खोल देंगे bracket, one by three pi two का स्क्वायर होता है फोर, आर स्क्वायर हो जाएगा इंटू टू एच। अब हम क्या करेंगे, ये दोनों जो नंबर है ये दोनों को इंटू कर लेंगे, चार दूना आठ, ये आठ को पहले लिख लेंगे एट, और बाकी सब उसी तरह लिखेंगे वन बाई थ्री पाई ये आर स्क्वायर और एच, ठीक है। ये चार दूना आठ को पहले लिख लिया, ऐसा क्यों किया, ताकि ये जो चीज़ है इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो one by three pi r square h मतलब कितना, भी, तो एट और ये हो जाएगा भी, तो ये हो गया वी वन। तो इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है कि अभी जो वी वन, अभी जो वॉल्यूम में आयतन है वो क्या है, एट भी है। एट भी मतलब पहले वाले वॉल्यूम में आयतन का आठ गुना, एट इसके साथ इंटू है मतलब आठ गुना, यानी अभी का जो वॉल्यूम है पहले वाले वॉल्यूम का क्या हो गया, आठ गुना हो गया। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो है डी, ठीक है।
तो यहाँ पे डी में है eight times of the previous one, यानी पहले वाले का आठ गुना, तो डी में टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, if the length of radius of a cone is R by two unit and slant height of it is two L unit. कहा जा रहा है एक कोन या शंकु का रेडियस का लंबाई या अर्धव्यास का लंबाई आर बटा दो इकाई है, यूनिट है, और उसका स्लांट हाइट या तिर्यक ऊंचाई जो है वो दो टू एल यूनिट या इकाई है, ठीक है। Then the total surface area is, तो उसका टोटल सरफेस एरिया या समग्र तल का क्षेत्रफल कितना होगा। ओके, तो स्टूडेंट्स पाँच का किस तरह बनेगा, टोटल सरफेस एरिया शॉर्ट में लिख लेते हैं हम, टोटल सरफेस एरिया समग्र तल का क्षेत्रफल। टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर पाई आर, तो यहाँ पर अब आर नहीं बल्कि आर के जगह में हो जाएगा आर बटा दो, ठीक है, जो क्वेश्चन में बोला है pi R into L plus R होता है। तब एल के जगह में एल नहीं होगा बल्कि क्वेश्चन में दिया हुआ एल के जगह में टू एल, तो two L plus R, R के जगह में अब हो जाएगा आर बटा दो, ठीक है। ये फॉर्मूला था, फॉर्मूला एक्चुअली ये था pi R into L plus R, ठीक है। तो वहाँ चेंज हो गया, आर के जगह में आर बटा दो हो गया दोनों जगह में, और एल के जगह में टू एल हो गया, तो ये हो जाएगा आंसर। अब ये किसके साथ मैच करेगा, देखिए ये पाई और आर को हम बाहर में ही रखते हैं और ये हो जा रहा है बटा में दो, तो दो इसको अंदर कर देंगे, इंटू कर देंगे, पाई आर बाहर में और तो इस टू को इंटू करेंगे अंदर में, ये बटा दो है तो यहाँ पे टू एल बटा दो नीचे आ जाएगा प्लस ये आर बटा ये दो, ये दो इंटू हो जाएगा नीचे नीचे चार हो जाएगा, ठीक है। तो यही होगा। तो यहाँ देखिए टू इंटू एल के साथ ये दो दो ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा, तो एक्चुअली में क्या है pi R into L, L बचा प्लस आर बाई फोर, ये एक्चुअल में आंसर होगा। ये करेक्ट कौन, इतना स्क्वायर यूनिट या वर्ग इकाई, करेक्ट ऑप्शन इसका होगा बी वाला। ओके, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है बी, बी में टिक करेंगे। इसके बाद आते हैं बी में, बी में क्या है, True/False है, सही और गलत कौन सा है। पहला है if the length of base radius of a right circular cone is decreased by half and its height is increased by twice of it then the volume remain same. कहा जा रहा है एक राइट सर्कुलर कोन या लंबिताकार शंकु का अगर बेस का रेडियस यानी आर, ठीक है, आधार का अर्धव्यास, उसका लंबाई को डिक्रीज कर दिया जाए बाय हाफ, यानी उसका लंबाई को आधा कर दिया जाए, ठीक है, आर को क्या कर दिया जाए आधा, तो आर आर बटा दो हो जाएगा, आधा मतलब आर से आर बटा दो हो जाएगा। And its height is increased by twice, और उसका ऊंचाई को ट्वाइस कर दिया जाए, मतलब दो गुना कर दिया जाए, ठीक है। तो हाइट अगर एच है तो एच से अब क्या हो जाएगा, टू एच हो जाएगा, डबल मतलब एच से टू एच। तो कहा जा रहा है क्या उसका वॉल्यूम रिमेन सेम, उसका वॉल्यूम सेम रहेगा, ठीक है। ये हमें चेक करना कि सही सेम रहेगा तो ट्रू होगा, सेम नहीं होगा तो फिर फॉल्स होगा। तो देखिए स्टूडेंट, पहला जो क्वेश्चन है बी का, उसमें पहले तो हमें वॉल्यूम सेम रहेगा या नहीं ये चेक करना है। तो हम पहले वॉल्यूम का फॉर्मूला लिख ले। वी का फॉर्मूला है one by three pi R square H, ठीक है ना। ये वॉल्यूम होना चाहिए ओरिजिनल। अब जो जो चेंज हुआ वो चेंज करके नया वॉल्यूम हम देखते हैं कितना होता है। तो नया वॉल्यूम का वी वन नाम दे देते हैं। उसमें बोला गया है कि one by three pi R को क्या कर दे रहे हैं, आधा कर दे रहे हैं। तो आर आधा मतलब आर बटा दो हो जाएगा, नहीं आर की जगह में आर बटा दो का इसका अब स्क्वायर होगा, ठीक है। और हाइट को क्या करें हम, डबल कर दे रहे हैं, तो हाइट डबल हो जाएगा यानी टू एच हो जाएगा, ठीक है। टू आइस मतलब दो टू एच डबल हो जाएगा। अब ये कितना आता है ये देखना पड़ेगा। One by three pi R का स्क्वायर आर स्क्वायर बटा दो का स्क्वायर होता है चार, ठीक है। इसका मतलब दोनों का स्क्वायर, ऊपर में आर का स्क्वायर नीचे में दो का स्क्वायर चार इंटू टू एच। अब यहाँ पर इंटू है तो ये दो और चार कटेगा, दो दूना चार, ठीक है। तो अब ये आ रहा है कितना, ये नीचे में दो बच रहा है, दो को हम शुरू में लेके आएंगे। ये एक्चुअली में वन बटा दो है, वन या कुछ नहीं मतलब वन है, वन बटा दो को हम पहले लिख लेंगे और ये जो बचेगा इसको हम एक साथ लिखेंगे one by three pi R square और एच, ठीक है। ऐसा क्यों लिखे, ये इसके साथ बराबर हो जाएगा, भी के साथ बराबर होगा, है ना। One by three pi R square H मतलब भी, तो इसके जगह में हो जाएगा V one by two V, ठीक है। तो ये हो गया नया वॉल्यूम। तो कहा जा रहा था कि नया वॉल्यूम क्या पहले वाले वॉल्यूम के सेम होगा, तो पहला का वॉल्यूम भी है, नया वॉल्यूम क्या है वन बाई टू वी। इसका मतलब ये हो रहा है कि ये दोनों सेम नहीं हो रहा है। सेम होने का मतलब वी वन बराबर वी टू होता है, लेकिन यहाँ वी वन बराबर वन बाई टू वी हो रहा है, ये हो रहा है भी का आधा, वन बाई टू मतलब भी का आधा। तो नया वॉल्यूम क्या हो रहा है, पुराने वाले वॉल्यूम या आयतन का आधा हो जा रहा है, सेम नहीं हो रहा है, ठीक है, आधा हो जा रहा है। तो फिर जो कहा गया क्वेश्चन में कि सेम रहेगा वो फॉल्स है, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स, ओके। तो ये पहला वाला फॉल्स होगा, एफ। अब दूसरा है the height, radius and slant height of a right circular cone are always the three sides of a right angle triangle. कहा जा रहा है एक राइट सर्कुलर कोन या लंबिताकार शंकु का हाइट यानी एच, रेडियस या अर्धव्यास आर और उसका स्लांट हाइट या तिर्यक ऊंचाई एल, ये तीनों जो होता है हमेशा एक राइट एंगल ट्रायंगल या समकोण त्रिभुज का तीन साइड होता है। क्या ये सही है या गलत है? तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। मैंने इस चैप्टर का जो इंट्रोडक्शन दिया था वहाँ मैंने बताया था कि ये जो तीनों होता है हाइट, रेडियस और स्लांट हाइट, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल या समकोण त्रिभुज का तीनों साइड होता है और उसी को घुमा करके हमारा कोण या शंकु बनता है, ठीक है। तो ये ट्रू होगा।
ओके, और इसमें बनाकर दिखाने का कुछ है नहीं, ठीक है। नक्शा के ऐसे बना भी सकते हैं सिंपली इस तरह से। ओके, ये एल हो जाएगा, ये आर हो जाएगा, ये एच हो जाएगा। और फिल इन द ब्लैंक्स इसके बाद खाली जगह भरना है। पहला है A C is the hypotenuse of a right angle triangle A B C. A B C एक राइट एंगल ट्रायंगल या समकोण त्रिभुज है, उसका ए सी क्या है, हाइपोटेनस है या विकर्ण है, ठीक है। The radius of right circular cone formed by revolving the triangle once around the side A B as axis is. कहा जा रहा है इसमें ए बी को एक्सिस या अक्ष मानकर एक मरतबा उस राइट एंगल ट्रायंगल को एक मरतबा घुमाएंगे, ठीक है, रिवॉल्व करेंगे यानी घुमाएंगे, तो जो कोन बनेगा, शंकु बनेगा, उसका रेडियस क्या होगा, उसका अर्धव्यास क्या होगा, इसको मैं नक्शा से दिखा देता हूँ। स्टूडेंट सी के वन में इस तरह से बोला है, एक इस तरह राइट एंगल ट्रायंगल है, ओके, यहाँ 90 डिग्री है, और ए सी इसका ये जो हाइपोटेनस है, ये सबसे बड़ा वाला साइड होता है हाइपोटेनस या विकर्ण, वो ए सी है, ए सी, ठीक है। अब इसमें ए बी को क्या क्या माना है, एक्सिस माना है, तो ए बी ये वाला होगा। ए बी को एक्सिस या अक्ष मानकर इसको हम एक मरतबा घुमाएंगे तो एक कोन बनेगा इस तरह से, ठीक है ना, इस तरह से कोन बनेगा, शंकु बनेगा। तो बोला इसका रेडियस कौन सा होगा, तो रेडियस कौन सा होता है, ये नीचे वाला ये रेडियस होता है आर, ठीक है। तो रेडियस कौन सा साइड होगा, बी सी साइड होगा, ठीक है। तो वहाँ पे खाली जगह में क्या होगा, बी सी, बी सी ये रेडियस या अर्धव्यास होगा, ओके। तो यहाँ पे खाली जगह में हो जाएगा बी सी, ओके। दूसरा क्वेश्चन है, if the volume of a right circular cone is V cubic unit and the base area is A square unit. अगर एक राइट सर्कुलर कोन या लंबिताकार शंकु का वॉल्यूम या आयतन we cubic unit या घन इकाई है और उसका बेस का एरिया या आधार का क्षेत्रफल ए स्क्वायर यूनिट या ए वर्ग इकाई है, ठीक है। बेस का एरिया यानी पाई आर स्क्वायर, क्योंकि बेस जो होता है एक कोन या शंकु का वो क्या होता है, एक सर्कल होता है नीचे वाला, तो उसका एरिया या क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर मतलब हो जाएगा ए, ठीक है। देन इट्स हाइट इज, तो उसका हाइट कितना होगा, ऊंचाई कितना होगा। तो देखिए सी का दो में पहले हम वॉल्यूम लिख लेंगे, वॉल्यूम बराबर क्या होगा, one by three pi r square h, ठीक है। ये वॉल्यूम भी था, भी क्यूबिक यूनिट या भी घन इकाई, ठीक है। और उसका बेस का एरिया यानी बेस का एरिया क्या है, पाई आर स्क्वायर, ये वाला, ये ए, ये बराबर हो जाएगा ए, तो भी बराबर हो जाएगा one by three इसके जगह में हम क्या लिख लेंगे, पाई आर स्क्वायर के जगह में ए लिखेंगे इंटू एच, ठीक है, क्योंकि बेस का एरिया ये नीचे वाला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, तो उसके जगह में हो जाएगा ए, ठीक है। अब यहाँ से हम हाइट निकालेंगे कैसे, बिल्कुल ईजी है, तीन यहाँ बटा है तो तीन इधर आ गया इक्वल टू के इधर, तीन भी से इंटू जगह इसे क्रॉस में, तो थ्री भी हो जाएगा इक्वल टू ए एच। अब ए एच निकालने के लिए ए को हटाएंगे, यहाँ इंटू ए इक्वल टू के इधर आएगा तो नीचे आ जाएगा थ्री भी बटा ए, ए सॉरी ए, ओके। तो ये बराबर हो जाएगा एच। तो एच का वैल्यू एक्चुअली में कितना आ गया, एच बराबर इसको घुमा के लिख लेंगे थ्री भी बटा ए, ठीक है। इतना यूनिट ये इतना इकाई होगा, ये हो जाएगा हाइट थ्री भी बटा ए। तो यहाँ पर हम भरेंगे थ्री भी बटा ए, ओके। इसके बाद तीसरा है the length of the length of base radii and the heights of a right circular cylinder and a right circular cone are equal. कहा जा रहा है कि एक राइट सर्कुलर सिलेंडर या लंब वृत्ताकार बेलन और एक राइट सर्कुलर कोन, एक लंब वृत्ताकार शंकु, ठीक है, एक सिलेंडर और एक शंकु, इन दोनों का जो बेस का रेडियस है, आधार का अर्धव्यास है, वो दोनों सेम है और उसका हाइट भी दोनों का सेम है, ठीक है। The ratio of their volumes is, तो दोनों का वॉल्यूम या आयतन का रेशियो या अनुपात कितना होगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से है। तो स्टूडेंट सी का थ्री मैं यहीं पे कंप्लीट करता हूँ ताकि एक पेज में हो जाए, ठीक है। सी का थ्री में दोनों का वॉल्यूम लिखना है, एक सिलेंडर का और एक कोन या शंकु का। तो वॉल्यूम हम पहले सिलेंडर का लिख लेते हैं, वी वन लिख लेते हैं इसका नाम। तो सिलेंडर या बेलन का वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। इतना क्यूबिक यूनिट वो लिखने की जरूरत नहीं, हमें जस्ट उसका रेशियो लिखना है। ये हो गया सिलेंडर का, ठीक है, बेलन का। और वी टू लिख लेते हैं हम कोन का, one by three pi R square H. ये हो गया कोन का या शंकु का वॉल्यूम। इन दोनों का रेशियो निकालना, क्यों? क्योंकि दोनों का आर दोनों का सेम है रेडियस और दोनों का हाइट सेम है, ठीक है, अर्धव्यास और दोनों का ऊंचाई सेम है, इसलिए ये हम इसी तरह लिख सकते हैं, कोई आर वन आर टू नहीं लिखना पड़ेगा। क्वेश्चन में बोला है दोनों का आर सेम है, दोनों का हाइट सेम है, ठीक है। अब इन दोनों का रेशियो निकालना है, यानी V one is to V two निकालना है। तो ये बराबर कितना हो जाएगा, वी वन मतलब पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, क्योंकि पहले सिलेंडर का नाम था उसके बाद कोन का नाम था, तो पहले सिलेंडर वाला is to one by three pi R square H, okay. अब दोनों तरफ से pi R square H pi R square H दोनों में से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो इधर हो जाएगा one is to one by three.
ठीक है, अब ये रेशियो को सही से लिखने का तरीका क्या है, ये थ्री है, दोनों तरफ से थ्री इंटू कर देंगे, ये नीचे थ्री या थ्री को यहाँ वन से इंटू कर देंगे तो भी हो जाएगा, three into one, three is to one, ऐसे भी किया जाता है। एक्चुअली में इसका क्या तरीका है कि बटा तीन है तो दोनों तरफ तीन से इंटू करना पड़ता है। ठीक है, रेशियो में बटा को हटाना चाहिए, इसलिए दोनों तरफ जो ये बटा वाला दोनों तरफ तीन इंटू करेंगे कितना होगा, इसको तीन से इंटू करेंगे तो तीन एकम तीन हो जाएगा, इसको जब तीन से इंटू करेंगे तीन तीन कैंसिल हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो ये हो जाएगा दोनों का वॉल्यूम आयतन का रेशियो या अनुपात थ्री इज टू वन, ये हो जाएगा आंसर। तो ये आखिरी वाला जो है ये हो जाएगा थ्री इज टू वन. तो स्टूडेंट्स यहाँ तक हमारा very short answer one marks का हर एक क्वेश्चन था, ये कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में मैं शॉर्ट आंसर जो हर एक क्वेश्चन टू मार्क्स का होता है ये बनाऊंगा। Okay, thank you very much. और अभी जो मैंने बनाया इसका मैं pdf file भी नीचे दे दूंगा, आप उसको Download करके रख सकते हैं।